ट्रेनिंग जब चलती रही तो खबरे आती रही पॉजिटिव खबरे भी आती रही और कुछ रिलाक्सेशन के मनाजर भी हमने देखे ओवराल कैसी रही ये ट्रेनिग देखें दानिश आपको याद होगा वहाब रियास का हम लोगों ने एक इंटर्वी किया था तो वहाब जो टेस्क पगरा उसका बिल्कुल कॉंसेप्टिक खत्म हो गया था तो इन फिटनेस के मामलात को देखते वे अब पीसीबी ने दो हफते काकूल में जो पाकिस्तान मिलेटरी अकैडमी है उनके जो ट्रेनर से उनके साथ लड़कों का एक अच्छा सेशन रखा और लड़क जो सतरा रूपनी टीम है उसका कल रात पिंडी स्टेडियो में पहला सेशन था आज शाम को दूसरा सेशन होगा और कल फिर पाकिस्तान टीम जो है उसने वर्ल्ल कप के उस कैमपेन का आगास करना है जो यकुम जून से अमेरिका और वेस्ट इंडीज में शुरू होनी है ब इन 11-12 मैचेस के बाद हम एक उस टीम को बनाने में कामियाब होंगे जो वर्ल कप में है बड़ी जबर्दस ब्लेसिंग है बड़ी साब ये कि पाकिसान के पास इतने सारे मैचेस हैं और सिकुबाइ अच्छी बात ये कि बड़ी टीमों के खिल रहे हैं और जो आसोसियेट हैं ICC की उनके खिलाब भी हम खेल रहे हैं मारजन है हमारे पास एक्सपेरिमेंटेशन का जैसे न्यूजल के खिलाब का से सीरीज है उनके जो में स्टेंथ वाले बोईज हैं वो स्कॉर्ट का हिसा नहीं है वो भी काफियत तक नए प्लेयर्स हमारे पास भेज रहे हैं तो अच्छा मौका है पाकिसान के लिए बिलकुर अच्छा मौका है मगर भी जो आपने सवाल किया था काकूल वाला जी सर उसमें एक बड़ा इंट्रेस्टिंग एक हमारे बड़े क्रिकेटर ने यह बयान दिया कि इससे हमें आपस में जैल-इन होने का बड़ा जैसे हम एक द टीम के साथ असिस्टेंट कोच और अनिलिस्ट था तो टीम डिनर्स होते थे सब एक साथ एक मेस बैठके टीम की तरफ से डिनर्स होता था था सब यह हो आइम शूर होते होंगे तो यह बात मुझे एक अजीब सी दगी की जी जैल-इन हो रहे हैं और यह जो ट्रेनिंग मुझे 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 मुलेगा ही नहीं कौन जाता है इतने बड़ी-बड़ी जगहों के किसी को नहीं अजाज़त होती तो मेरी जिंदगी का मगर वह जो बात कहीं ना कि हम आपस में मिले बैठे तो मैं हरान था किया यह लोग टीम जब जाती है बाह करो हम यहां बैट के तीन साल चार साल से कह रहे हैं के भाईजान आप लोग रेस्ट लें और कुछ दूसरों को भी खेलने दे हमने एक ऐसे कोच को भी सुना जिसने कहा जो पता नहीं कौन अफलातून था मुझे तो नहीं याद आ रहा है उसका नाम यह होगा भी तो मैं नही तो यह बातें जो हम थी चार साहसे कर रहे थे वह जाकर अब इस क्रिक्ट बोट ने इंपलिमेंट कर आया है तो मुपार्द लेक्टने हैं तो नो ब्रेनर है प्लीज करेक्ट में रॉंग मुझे जो पॉजिटिव लगते हैं साही मयूब एक पॉजिटिव हैं उन्होंने पीसल में भी दिखा है उससे पहले दुनिया भर में जो साही मयूब की बाते हो रही है उनके अंदर टालेंट मौजूद है फिर आज बॉलर उनने अपने आपको इस वक्ती में मौजूद हैं बड़ी फिट तसावीर भी आ रही हैं आजम खान की बटी साब काकुल की मिलिटरी अकैडमी से लुक्ट इक्स्ट्रीमली पिट अबास आफरीदी इसमें एक पॉजिटिव हैं अबरार रहमत अब फिट हैं तो वह पॉजिटिव हमें नजर आ प시कता को एक अग्नौर हो गया हो अब जिसना इमाद वसीम जिन्हों ने रीटायर्मेंट वापस ली उनको माजी में शिकायत रही है कि मुझे चुके इंग्नौर किया जाता हैं तो नहोंने फिर एसजाजन रीटायर्मेंट ले ली मौमाद आमर चार साल पहले उन्होंने भी रिटार्मेंट डेली थी, उनको भी रिटार्मेंट वापस लेने के बाद टीम में शामिल कर लिया गया, तो मेरे खल में अच्छा कॉम्बिनेशन बना है, अब जो इंटरेस्टिंग सेनेरियो डेवलप हो रहा है, कि वो कौन से 11 खिलाडी होंगे, जो पहले T20 में उतरें मेरा अपना ख्याल है, यह कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, कि शुरू में पाकिस्तान फुल स्टेंथ के साथ जाएगा, पहले दो मैज जीतने के बाद फिर वो एक्स्टेंथ मेरा तो आपसे सवाल यह है, और सिकुबए मैं आपकी तरह भी आऊंगा, फुल स्टेंथ क्या जाएगा, क्या आप प्राफर स्टेंथ के साथ जाएंगे, जैसे उसामा मीर ने प्यासेल में बड़ा जबर्दस परफियाइब मीर, अबरार एम'Tने जबर लिए ने बहुत बटेंभी है, दोनौ बड़े अच्छे नजराए है, खासτά कि उसामा अमीर अच्छे कि आप इन स्पिनर्स को खिला रहे होंगे या आल डाउंडर्स की तरफ जा रहे होंगे थोड़ से इफ ही रहेगा यह से ना यह बटी साफ पहले बता दें पिर आप बता दें तेंगे मैंने दानिश जो 11 बनाए है जो मुझे लग रहा है कि पहले सिर्फ पर आजाएं पर हम और फिर फासबॉलस पर गया देंगे स्पिनर्स तो मुझे लग रहा है कि शादाब खान और इमाद वसीम यह दो इस्पिनर्स होंगे तीसरा हमारे पास आप्शन साहिम आयूब का होगा आप और लाउंडर्स की तरफ ही जाएंगे और साहिम आयूब को यूटिस करेंगे और आप लोग तो आप लोग भूर जाते हैं तो आप यह एक रहेंगे कि आप के सुच क्या है फिर में अपनी सोच बताओंगा मैं अभी कुछ नहीं कहना चाहता हूं कि आपके नजर में एक विकट टेकिंग ऑपिशन क्या आपको चाहिए शादाब के साहिए मैं समझता हूँ कि आपको इस पेशलाइस्ट जो है इस पिनर इस पिनर होना चाहिए बहुत इंपॉर्ट है यह अगर आप आप टैमर्स को लेंगे तो हमने तो पास्ट में देखा था कि बाबर भूल जाया करते थे कि सल्मान अली आगा बॉल करते हैं मैं यह वैसे इतराज ह बी आपको नजर आएंगे और भी प्लेयर थे इतना नहीं है इसलिए इनका है कि यह बड़ा यूटिलिटी प्लेयर था और उसे अच्छी इनिंग्स भी कहली बॉल भी अच्छे के तो फैरे लिए इनकी सल्मान अली आगा की जो टाई थी वो उस्मान खान से थी अब उस्म करते हैं या मिडल ओर खेलते हैं नमबर तीन पर खेलते रहे हैं तो नीचे खेलता है थोड़ा फांच शे के ऊपर खेलता है बड़ा सबर लिमिट हो जाते हैं सल्मान अली आगा इतना एक्स्प्लोजव है नहीं कि वो उस नमबर पर आकर यूटाइस करते हैं चले यह बियान करूंगा आप उसे याद दिलाएगा आज सारी बात हैं आप बात में बियान कर रहे हैं थोड़े से टेस्ट के मूड में एक चीज़ के लिए बहुत जोर दे रहा हूं मैंने आज मॉनिंग शो में भी बात कि इस्तिखार को प्लीज प्रॉपर बैटिंग ओडर दें मैं कभी जिन्दगी में नहीं मिला लेकिन सिखार मैंने मॉनिंग शो में आपके सामने बताया था कि कल अजर मेमूद जो हैड कोच हैं इस सीरीज में उन्होंने काया कि पहले नंबर चार जो हैं वो तो हमारे फिक्स हैं उसके बाद हम फ्लेक्सिबल हैं सिच्वेशन के हसा पहले नंबर चार फिक्स हैं क्या उनका ओडर भी फिक्स हम इस बारे में बात करेंगे एक ब्रेक ले लेते हैं